यह वीडियो बना रहा हो for uniformly मेने को पकरना पर रहा है एक अच्छा स्टुरेंट भी है एक average स्टुरेंट भी है 25 इस नौट बैड माक्सिट आप में से काफी हैं कवलिडियो वड़ व्लाया था तो अधर काफी लो कर चैज़े बना ये उड़्ाव बनगा से त defence किए ये तो इतना बड़ा मोटा बूक कोई मैं किया कोई कबर नहीं के लिए बट फिर भी यार मैं जो चीज़ आपको बोलूंगा या फिर जिस टॉपिक आपको बोलूंगा जो चीज़ आपको पढ़ने को बोलूंगा रधर अगर आप करते हो आपको कम से कम बहुत ही अच्छा माक्स 40-50 माक्स आउडव सेवेंटी फिजिक्स में आएगा ठीक है मैं बात का रहा हूँ क्लास 11 वालोंगी एंड जो लोग बहुत जादा डिप्रेश हो डिप्रेशन में हो प्लीज यार डिप्रेशन में मत रहो यार मैं जो चीज़ बोलू तुम टॉपिकवाइस पकर के पड़ते हो तो तुमको माक्स मिलेगा ठीक है और वह चीज़ मैं आपको आज बोलने वाला हूँ रादर दिखाने वाला हूँ और क्या-काट टॉपिक से क्या-काट टाइप सब कुशन आता है वह भी हम इस वीडियो के अंदर डिसकस करूँ तो वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है आइगेस आप अंद तक देखो तो को काफी चीज पता चल जाएगा ठीक है तो चलो यार वीडियो को से अपकर तो यार मैं ओल्री फॉर्स में डिसकस कर तो मांक्स इस्टिविशन फॉर्यों क्लास 11 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है यह तीनों पूर्शन से अपको 23 मार्क्स का कोश्चन पूछा जाएगा और फ्योर फाइनल फाइनल में इतना सरा चीज इतना 23 मार्क्स का कोश्चन आपको इस पार्ट से आएगा इसके बाद क्या है इसके बाद है यार वोग एनरजी पावो और आड मोशन इनल रिजिद इसके बाद यार ग्रेमिडिशन ए यह तीनों पार्ट से अपको 17 मार्क्स का कोश्चन पूछे जाएगा इसके बाद में पूरा टॉपिक बोल लौ बना से बुझे है बाद में तोस्के बाद में तॉपिक वाई जाओंगा एन टोपिक में क्या क्या कोश्चन आता है मिं व करते हो आपको भी फाइनल्स में अच्छा माक्स आएगा एंजिन लोग का अभी तक हफ्याली नहीं वा भाई टिंशन मतलो जो चीज आकर तुम्हारे मैं जो चीज बोलूँ का इसके अंदर तुम्हारा आएगी तुम्हारा टॉपिक होगा तो वह परके जाओ तुमको आवि जोरव देऌली कैसे तरहा फिर पर गुक्स लिएक सम्से संर फो टॉट बडाद टॉपिक प पर टीजा कोटर गीका ॉर्ट बड़ि दूपिक ratio जह सुन हो Dimension and Analysis आप जासे फुलबार्व अप मिल सकता है Dimension and Analysis अच्छे से पर्क जाओ स्ब यह जा भी इस अप कर सकता है अप लिखे लिखे करो यह बहुत ही असा है ठोड़ा समझ लो हम भी किया है आप भी कर सकते हुझा एड और एक बाद मेरा भी मेरा भी अविए अविए भी बहुत गंदा गया था था टिक है बट फाइनल्स में अब अब यार रिलेटिंग मोशन है ये तियों चैटर है बट वेक्टर इस वेरी इंपोर्टेंट भाई मैं अभी वेक्टर पर रहा हूँ समझ सकते हैं इंजिनियरिंग में भी वेक्टर है वेक्टर अब को सारे जगा में बहुत कामा आए काम मतलब सारे अब वेक्टर सकते हों घृति वेक्टर ये फीर वेक्टर है तो अब को मैं अपनें सेक्शन में चैनल निचे कॉमएंच revolutionary इंस भी सग्रा तो कितना एंगल्ण में ऑस इस बौर को में थो omatic ताकि यार वह maximum distance travel करें आप मेरे को इसका answer नीचे comment section ने बताना ठीक है तो इसके बाद यार क्या हुआँ इसके बाद यार newton's law of motion तो newton's law of motion is also a very important chapter और रधर यार newton's law of motion is easy क्यों easy? free body diagram है इसके बाद यार impulse है ठीक है? तो free body diagram से आपको यह वाला question forward मतलो कि फ्रीक्षन के chapter से भी पूछ जाएगा एक diagram डेदेगा कि यह उपर अब यह निचे वाला कब यह है है नी हो रहा है तो कितना friction होगा fk, muk और रहा होगा तो इसलिए यह वाला यह बाद रहा है यह वाला free body force diagram is very important free body diagram वो वाला question आप easily कर से तो mg minus आप जानती हो यह यह वाला easy है मैं easy easy chapters and derivations वाला चीजी में पहले आपको गोल रहा हूँ इसके वास friction, friction अगड़ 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 फ्रीक्शन परने से पहले मैं बोलूंगा याद आप free body force diagram अच्छी ताइब से क्लियर कर लो जो concept है ना concept क्लियर कर रहा हूँ और अगड़ अगड़ आप लोग चाहते हो मैं हर एक प्राइ करूंगा वह सारे concept एक एक वीडियो करके क्लियर कर दना पर ठीक है हो गया इसके बादे फ्रीक्शन हो गया fk is equal to mu k mu k into art तो आप जानते ही हो इसके बादे क्या uniform circular motion uniform circular motion ना याद इजी चैप्टर है ठीक है uniform circular motion इजी चैप्टर है यह चैप्टर है और यह मैं जितना चीज बोल रहा हूँ it will make you and it will help you to score 45 to 50 marks 45 to 50 marks आप इसली confirm कर सकते हो physics में सिर्फ out of 70 में यह बात बोल रहा हूँ ठीक है for class 11 यह हो गया इसके वादा center of mass and and moment of inertia syndrome of motion and moment of inertia थोड़ा difficult है मैं ऐसा नहीं आप में आपको demotivate नहीं कर रहा हूँ but थोड़ा इस chapter के comparison में थोड़ा difficult है ठीक है तो यह वाला आप बात में कर लोगा पहले जो easy chapter खत्म कर लो easy chapter से conceptual जो conceptual चीज है वो clear कर लो math equations derivations complete कर लो ताकि यार उस chapter से एक भी marks ना जाए ठीक है इसके बाद तो यह वाला chapter में हो मैं बात करो देखो यार आप किसी भी जगाने से start कर सकते हो मैं कोई नहीं हो तो आपको रोकने वाला भुठ बात मैं ये वीडियो बणा रहा हूव फोडियुम वर रॉणी मेरे को पकारना बधरा है एक अच्छा STUDENT भी है एक average student भी है ठीक हैमाह सब और पकर के वीडियो बनाने तो इस तो यह थोड़ा थोड़ा ऐसे करके वीडियो बनाना रहा हूँँ थो सब स्टुिटिंट को लेके वीडेो मनाना पड़ रहा है, कि आप अच्छे हो आपको दोस्त अच्छे ने अच्छे नहीं ने अच्छे मतलब कि आपको किसी एकठन में कॉंसेप क्या राता है इसको दो बार में कंसिप क्लीost झाय झाय ठाय है इसके बाद जो easy easy, सबसे easy chapter है, fluid pressure, flow of frequent, surface tension and elasticity, यह 4 chapters जो किया आपका आता है, I guess, property of work matters में, यह 4 chapters is very easy, 4 topics rather I should say, यह 4 topics is very easy, यह 4 topics अच्छे से करना, बहुत marks आएगा इस topic से, इसके बाद क्या है, इसके बाद जो chapter है ना भाई, इसके बाद जो chapter है, यह chapter मैंने को अभी भी करना यह chapter मैं अभी पर रहा हू, simple harmonic motion engineering में, यह chapter है मेरे कोई semester में, यह, simple harmonic motion is very important, यह तुमको यह class in, मतलब क्या अगर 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 लेवल education में, यह साधे चीज़ लगा, simple harmonic motion लगेगा, vector analysis is very important, यह स्पाइजन का भूका था है, हम लोग मतलब कर मैं पर रहा हू, तो मैंने य तो यह दो, simple harmonic motion अच्छे से करो, derivations वगर अच्छे से करो, यह तुमको बाद में जाकर काम आएगा, simple harmonic motion लगेगा, इसके बादには क्या है, waves है, waves में, derivations y is equal to a sine, बहुत कुछ है, a sine omega d plus, ठीक है, तो बहुत कुछ है, waves में, तो waves वाल चीज़ अच्छे से करना, waves में, देखो, वह इसे मांपन उठाना जादा हर्ड नहीं है वह थोड़ा डेनिशन करके जाते हो तो हो जाएगा वह इसके बाद हीट ट्रांसपर हीट ट्रांसपर से मैं बोलूंगा रिजन बेस्ट कोर्शन करने के लिए उधर बहुत सरे रिजन है कि यह थंदा की हुआ है हम धंड़ा डेखो यह जाब ICC के ताइम में आप लोगों फिसक में बहुत सार कुछ था मतलब किया और बहुत सार कुछ मतलब फिसक के जो रिजन में साना इस यह क्यों हुआ यह क्यों नहीं हो रहा हम रेड लाइट दूर से कैस क्यों देख पा रहे हैं तो यह सारा डिजन इस चैप्टर में आपको आई हो ठीक है तो यह वाला चैप्टर से आप कर सकते हो heat transfer से and आप बोलेंगे भाई आप क्या thermodynamics भूल गया नहीं भाई नहीं भाई थर्मोडैनमिक्स नहीं बोला thermodynamics, gravitation and DR आपका friction तो यह यह दो चैप्टर आप बात में कर सकते हो ठीक है thermodynamics, friction and इ चारो टॉपी यह चारो चैप्टर दे हो यह थिए thermodynamics easy है बट कुछ लोग को problem होता यह यह अप यह आप यह साड़ी स्कार उसके बाद thermodynamics पक्रो ठीक है उसके बाद thermodynamics पक्रो क्यों कि यह जितना chapters में बोला वह easy chapters है and from there you can easily able to score 45 to 50 around में बोल रहू ठीक है 40 to 45 तो score हो ही score कर पाऊगा और एक बात्याद class level में 70 में 50 अगर आपको 70 में 50 मिलता है and rather में पकड़ लेता हो आपको जो आपका practicals है 30 में से अगर आपको 20 से 25 में पकड़ आपको कम करके आपको school marks देरा है 20 marks तो 50 plus 20 70 अगर 50 plus 25 में मिलता है तो 75 75 is a not bad marks it's a very good marks for you in class level class level ने बहुत ही अच्छा marks है तो अगर इतना सब करते हो बहुत ही marks है बहुत अच्छा marks है तो आपको अपको आपको अपको अच्छा marks मिल रहा है तो तो इसलिए जितने chapters बोला आप वो करो और अगर आपको कोई topic के wise problem होता है उस topic के ओपर जादा तर लोग comment करते है या फि promise है तो यह चलो तब तक के लिए चलते है कर कोई doubt है कोई सवाल है कुछ भी है नीचे comment section में आपको पूछो I will try to make a regarding I will try to make a video regarding that प्राय करूंगा आपको चीजे सब्सक्राइब का अगर फिट्स अगर नहीं problem होता है इंस्टाग्राम है इंस्टाग्राम में भी टेक्स कर सकते हो बहुत कुछ कर सकते हो रही है तो चलो तब तक के लिए चलते है see ya have a good time